साध लिया उन्होंने जीवन को, जिन्होंने समय को साध लिया और जिन्होंने मन को साध लिया और जिन्होंने सही मायने में समय का नियोजन करना सीख लिया। अब पचासी साल के हो गए, अब हाय हाय बंद करो, अब छोड़ो मालकियत का सुख लेना, अब चलो निकलो घर से बाहर। तुम्हें ठोकर मार दी जाए उससे पहले क्यों नहीं त्याग देते? और कदाचित घर ना छोड़ पाओ तो आसक्ति तो छोड़ ही देना, आशा तो छोड़ ही देना, अपेक्षाओं का त्याग तो कर ही देना। जीते जी वो स्वर्गीय आनंद का अनुभव लेते हैं जो अपने घर में मेहमान होकर जीना सीख जाते हैं। सारी दुनिया आशा के कारण दुखी है कि बेटा नहीं पूछता, बहू नहीं पूछती, घर वाले नहीं पूछते, उतनी इज्जत नहीं करते जितना समर्पण किया है, कोई कीमत नहीं है। ऐसी हाय हाय अच्छी नहीं लगती, शोभा नहीं देती। छोड़ो, बेचारे क्यों बने हो? दिल देना है तो श्याम सुंदर को दो, और पुरुषार्थ करना है तो धर्मराज युधिष्ठिर जैसा स्वर्गारोहण का पुरुषार्थ करो। और देखो धर्म क्या है, छूट गए सब, पर एक साथी है कुत्ता, और स्वर्ग से विमान आ गया है और उन्होंने स्वागत के लिए हाथ जोड़े हैं और ये कह रहे हैं धर्मराज कि चलो भाई, कुत्ते को कह रहे हैं विमान पे चढ़ो भाई। तो स्वर्ग वाले कह रहे हैं ये आप क्या कर रहे हो, कुत्ता कैसे विमान पर चढ़ेगा, उसे अधिकार नहीं है। तो फिर मैं भी अपने अधिकार को छोड़ दूंगा। धर्मराज बोले मनुष्यों ने मेरा साथ नहीं दिया, भाई छूट गए, पत्नी छूट गई, वो मूक है, पशु है, मेरे साथ चल रहा है, मैं मनुष्य हूं, बोल सकता हूं, स्वर्ग के लालच में उसका साथ छोड़कर नहीं जा सकता। देव हंसने लगे और जब पीछे मुड़कर देखा तो कुत्ता नहीं, साक्षात धर्म प्रकट हो गए थे, आलोक से आलोकित हो गई थी दिशा। और एक बात याद रखना देवियों और देवताओं, जब खरा सोना होता है वही आग में डाला जाता है, परीक्षा उसी की होती है। बार बार परीक्षा की आग में डाला जाएगा वो। और जो खरा सोना होता है वो कभी परीक्षा देने से डरता भी नहीं है। वो कहता है एक नहीं हजार बार आग में डाल लो, खरा हूं, चौबीस कैरेट का हूं।
तो वो तपस्वी, वो त्यागी, वो धर्मज्ञ, जब उनकी परीक्षाएं होती हैं तो वो व्याकुल नहीं होते, वो खरे उतरते हैं परीक्षा की कसौटी पर। और आज धर्मराज भी खरे उतरे, अंतिम जिंदगी की परीक्षा उनकी हो गई कि वो कुत्ता धर्म कुत्ता बनकर आ गया, और कुत्ते ने जो साथ निभाया उसके प्रति उत्तर में मैं अकेले लालच करके स्वर्ग में प्रवेश नहीं कर सकता। यह है धर्मज्ञता, यह है निष्ठा, यह है मानुषी भाव, जिसकी चर्चा मैं पहले दिन कर रही थी कि भागवत उसी मानुषी भाव को जगाता है। बड़े हुए थे परीक्षित। बहुत बार लोग कहते हैं कि दीदी माँ बहुत कुछ है जो हम हम चाहते हैं छोड़ देना, पर छोड़ नहीं पाते, क्योंकि आपके बस में आप नहीं हो, क्योंकि आपके बाबा बाप दादा आपके शरीर में है। आपको पता है आपके परदादा जी आपकी नाक पे चढ़े बैठे हैं, उठा के उनकी फोटो देख लेना, तुम्हारी नाक उन्हीं की जैसी है। तो तुम्हारे तुम्हारे कुल से मिला तुम्हें रजवीर्य, उससे मिला शरीर, तो मात्र शरीर नहीं मिला, आदतें भी मिली हैं, संस्कार भी मिला। वही करते हो जो तुम्हारे पुरखे कर रहे थे और जो तुम्हारे माता पिता कर रहे हो कर रहे थे। तो उच्च कुल में पैदा होने का, अच्छे धर्मात्माओं के घर में जन्मने का प्रसाद ये होता है कि धर्म तुम्हें संस्कार के रूप में मिल जाता है। कदाचित मैं खुद को टटोलती हूं ना, तो मेरी बहुत सारी आदतें मेरी मां जैसी हैं। वे पर दुख कातर थी, किसी गरीब गुरुवे को देख के द्रवित हो जाना। और हमारे पिताजी तो इतने कठोर स्वभाव के थे, नाराज होते थे बहुत, रामलीला नहीं देखने जाने देते थे। तो मां दीवार फांद के ले जाती थी कि बुरा कर्म करने थोड़े जा रहे हैं, प्रभु का दर्शन करने जा रहे हैं। और सुनो, बुरे रास्ते पे बाप भी ले जाए तो नहीं जाना चाहिए, और अच्छे मार्ग पर परदादा भी आके खड़ा हो जाए तो उसकी भी अवज्ञा कर देनी चाहिए। हम कभी सोचते हैं कि बहुत बार ऐसा होता है कि पास में कुछ भी नहीं है, लंबी लंबी प्लानिंग कर लेते हैं हम, पास में कुछ भी नहीं होता, पता चला यज्ञ कर लिया, भंडारा कर लिया, बाद में कार्यकर्ताओं ने बताया कि दीदी माँ संस्था पैंतीस लाख रुपए की ऋणी है, आपने ऐसी योजना बना दी, पैसा वैसा है नहीं। अब जब ये पता चला तो अब डर लगा गुरुदेव से कि गुरुजी कहेंगे कि ऋतंभरा उधार ले लेके सेवा करोगी, ये तो बहुत बुरी बात है। अब गुरुदेव के सामने तो ये बोल नहीं सकती मैं, अब क्या करूं।
एक भक्त आए थे, अपना फोन नंबर दे गए थे, वो मयामी में रहते हैं, नरे, नरेश उनका नाम, नरेश तोलानी। कुछ नहीं सूझा, उसको फोन कर दिया। नरेश वो मुझे कभी हंसता भी है और बोलता है माता जी कैसी हो, हमें भूल गई? मैंने कहा नहीं भूली, तू कैसा है? मैंने कहा बहुत साल पुरानी बात बता रही हूँ, मैंने कहा कुछ मेरे प्रोग्राम करोगे तुम? बोले हाँ माता जी करूंगा। कहाँ ले जाओगे? बोले वेस्ट इंडीज ले जाऊंगा, सागर के चारों तरफ सागर ही सागर, छोटे छोटे द्वीप, वहां भारतीय रहते हैं, वहां उनके बीच में ले जाऊंगा, किसी मंदिर में, किसी गुरुद्वारे में। तो मैंने कहा टिकट कैसे मिलेगी? बोले मैं भेज देता हूं। टिकट भेज दी। हम भगवान के गीत गाते और पहुंच गए वहां। किसी मंदिर में कीर्तन किया, किसी में भजन गाया, किसी में सत्संग किया। अब चढ़ावा चढ़ता था तो नरेश थैली में समेटता रहता था। और दस एक दिन बीते, मैंने कहा नरेश वो दान दक्षिणा तो गिन ले। बोले हाँ माता जी गिन लेता। हमने कहा कितना हो गया होगा? बोले माता जी यहाँ का डॉलर उधर जाके पैंतीस चालीस गुना हो जाता है भारत जाके, इस हिसाब से तो पच्चीस तीस हो गया होगा। तो मैंने कहा भैया भारत जाने की मेरी टिकट करा दे, मैं वापस जाऊंगी। अरे बोले माता जी अपनी इतनी कार्यक्रम। मैंने कहा नहीं भैया मुझे वापस जाना है। अब भारत सूझने लगा, क्योंकि मैं सोच रही थी कि कर्ज उतार दूं फिर गुरु जी को बताऊं। और जब गुरुदेव को आके मैं वो धन लाई, सबके पैसा वैसा चुकाया, फिर गुरुदेव को बताया, तो गुरुदेव बोले पागल हो क्या, अरे तुम विपत्ति में थी, इतना बड़ा कर्जा था तो हम लोगों को क्यों नहीं बताया? ट्रस्ट के लोग भी कहने लगे। तो हमने कहा कि मैं बहुत अस्त व्यस्त हूं, मतलब इतनी बड़ी योजना बनाती हूँ, पल्ले कुछ भी नहीं होता। वहां पे वहां पे वो आ गई, फ्लड आ गया वहां पे उत्तराखंड में, और मन इतना व्याकुल है, उत्तराखंड चलना है, उत्तराखंड चलना है, जो धन था थैले में डालकर। अब वहां पे लोग वो लिस्ट बना रहे हैं, कौन विधवा हुई, किसके कितने बच्चे हैं, किसका घर टूट गया। सरकार भी सर्वे कर रही है, संस्था भी सर्वे कर रही है। हमको समझ नहीं आ रहा कि सामने वो दुखी दिख रही है, तुम सर्वे क्यों कर रहे हो? थैले में जो था वो देना बांटना शुरू किया। तो साथी बोले कि दीदी माँ खत्म हो गया हो तो चलो नीचे। मैंने कहा नहीं जाऊंगी, यहीं बैठी रहूंगी। कि दीदी माँ पहाड़ों पे है तो मेरा देश कोई कमी नहीं छोड़ेगा, ये मुझे मालूम।
कुछ धर्मशाला, पंद्रह बीस कमरों की धर्मशाला किराए पे ले ली। नन्हे नन्हे बच्चे आना शुरू हो गए। साढ़े पांच सौ बच्चे, बच्चियां और महिलाएं आज उस वात्सल्य के केंद्र में हैं। देवियों, प्रातःकाल जब गीत गाते हैं, भजन गाते हैं, वो पूरा मोहल्ला गूंजता है। तो उत्तराखंड में जब मैं चलती हूँ ना, तो पीछे दो दो सौ बच्चे मेरे पीछे पीछे चलते हैं। नाला आया तो गोदी में उठा के पार कराती हूँ, वहां पे जाके स्कूल छोड़कर आती हूँ। तो लोग मुझे कहने लगे, दीदी माँ तो अब उत्तराखंडी हो गई है, वहीं दिल लगता है। दिल क्यों लगता है? क्योंकि जहां दृष्टि जाती है लगता है शिव शंकर बैठे हैं। जहां जहां दृष्टि जाती है ऐसा दैवी भाव। फिर हाथों से सेवा हो और भजन हो, फिर किसका दिल करेगा हिमालय से नीचे आने का, किसका मन करेगा? तो मैं बता ये रही थी कि पल्ले वल्ले कुछ नहीं होता, लेकिन प्लानिंग लंबी चौड़ी कर लेती हूँ। ये कहाँ से मिला? ये गुण मुझे मेरी माँ से मिला। अब ये इसको दूषण भी कह सकते हो और इसको भूषण भी कह सकते हो। और एक बात निश्चित है, माँ कहती थी कि ईश्वरीय कार्य, जो ईश्वरीय कार्य जिसमें तुम्हारा अहंकार नहीं, जिसमें तुम्हारी अपनी जय जयकार नहीं, वो ईश्वर का कार्य है मनुष्यता के लिए। और उस कार्य को पूरा करने के लिए ईश्वर स्वयं पास आकर खड़े हो जाएंगे। और जब कोई द्वार पर आए तो वापिस मत लौटना, लौटाना, अपने आंगन की थोड़ी मिट्टी खोद के उसके भिक्षा पात्र में डाल देना। उस मिट्टी से उसकी भूख मिटेगी माँ? नहीं, उसकी भूख नहीं मिटेगी, पर तेरे देने का संस्कार जिंदा रहेगा। जिंदगी में कभी देने लायक बने पर देने का दिल ना रहा तो दे नहीं पाओगे। इसलिए समर्पण बुद्धि चित्त में रख। क्या मिला प्रसाद में माता पिता से? परीक्षित को मिला भीम जैसा बल, अर्जुन जैसे धनुर्धर थे वो, और धर्मराज जैसे धर्मज्ञ थे वे, और नकुल सहदेव जैसे खूबसूरत थे वे। और उन्होंने ही एक बार कलयुग का नियमन किया था। कलयुग ने कहा था कि मुझे जगह दे दो, और जगह मिली थी, पर स्त्री गमन में, शराब में, जुए में। और पता चला कि परीक्षित जरासंध का मुकुट धारण करके, क्योंकि पाप की कमाए हुए स्वर्ण में कलयुग का वास रहे, जरासंध के मुकुट को धारण करके आखेट के लिए चले गए थे। और उन हाथों ने जिन्होंने सदैव संतों के गले में पुष्पमालाएं पहनाई थी, उन हाथों से अपराध हो गया और एक संत के गले में मरा सर्प डाल दिया।
और फिर श्रृंगी के द्वारा परीक्षित शापित हो गए थे। सातवें दिन सर्प काट लेगा, तक्षक डस लेगा। और फिर ये दूषण और ये शाप परीक्षित के लिए वरदान बन गया था। देवियों, कुदरत अगर तुम्हारी तरफ तलवार फेंके, ये तो तुम्हारी बुद्धिमत्ता है कि तुम धार से पकड़ोगे या हत्थे से पकड़ोगे। अगर कुदरत ने तेरे सामने तलवार फेंक दी तो समझदार व्यक्ति हत्थे से पकड़ेगा और तलवार का भी सदुपयोग कर लेगा। संस्कारी परीक्षित मृत्यु से बचने का उपाय नहीं कर रहे, मृत्यु के पार परम सत्य क्या है इसको जानने का उपाय कर रहे हैं। और अनशन करके गंगा के तट पर आकर बैठ गए। और जहां एक जिज्ञासु होता है ना, बैठता है, वहां सारे साधु महात्मा एकत्रित हो जाते हैं। और एक बात याद रखना देवियों, साधु तीर्थों में नहीं जाते, जहां साधु बैठ जाता है वही स्थान तीर्थ स्थान हो जाता है। जैसे कि कोटला कला के आंगन में पावन पुरियों की पवित्रता और चारों धाम की भव्यता आ गई है, दिव्यता आ गई, क्योंकि महाराज जी यहाँ बैठे हैं डेरा डाले। म्रियमाण के लिए करणीय क्या है, ये उत्तर पाने की चाह से ये प्रश्न किया गया है देवियों। मृत्यु जिसके सर पे डंका बजा रही हो उसे क्या करना चाहिए? और परीक्षित को संत महात्मा उत्तर देते और तभी भगवान शुकदेव प्रकट हो गए थे वृक्षों और वल्लरियों से, और आके व्यासपीठ पर विराजमान हो गए थे और उठ गए थे संत स्वागत के लिए। अहो अहो, ये कौन आया? परीक्षित सोचते वयोवृद्ध पराशर जैसे जिनके स्वागत में उठ के खड़े हो गए, वो नन्हे से बालक दिख रहे हैं और इतने बड़े श्वेत दाढ़ी वाले खड़े हुए होकर इनका स्वागत कर रहे हैं। ये कौन है, ये कैसे है और ये क्यों आ गए? संतों ने कहा तेरा उद्धार करने आ गए। ये शुकदेव हैं, ये व्यास के पुत्र हैं और ये नहीं आए हैं परीक्षित, मुक्ति तेरे द्वार पर चलकर आ गई। और फिर परीक्षित की आंखों से अश्रुधार बही थी और शुकदेव के चरणों का प्रक्षालन हुआ था। परीक्षित ने प्रश्न किया था, अतः पृच्छामि संसिद्धि योगिनः परमं गुरु। क्या है? परम गुरु मिल जाए तो उनके सम्मुख जब खड़े होगो होगे तो क्या पूछोगे उनसे, क्या पूछना चाहिए? अगर आपको जौहरी मिल जाए तो क्या उनसे पत्थरों की और कंकड़ों के मोल तौल करोगे?
जौहरी मिल जाए तो हीरे का बनज व्यापार कर सकते हो ना। अब परम गुरु जो योगियों को भी दुर्लभ है वो मिल गए तो उनसे क्या पूछोगे? बहुत अद्भुत प्रश्न पूछा।